Hello everyone, welcome back to my YouTube channel CIVILOCONCEPT। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किसी cubic equation के रूट को हम Casio F X nine N one M S scientific calculator का यूज़ करते हुए कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे कि ये आपका standard form of the cubic equation लिखा है, A x cube plus b x square plus c x plus d is equal to zero, where a b c are the coefficient of x cube and x square and x respectively and d here is the constant. यहाँ पर आपको एक cubic equation दिया गया है x cube minus nine x square plus twenty three x minus fifteen is equal to zero, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट वन है जिसको हम ए से डिनोट किए हैं। उसी तरीके से b is equal to minus nine हो गया and c is equal to twenty three and d the constant is minus fifteen. तो चलिए अब हम यूज़ करते हैं F x nine N one M S का एल सी का। सबसे पहले आप इसको ऑन कर लेंगे। आप यहाँ पर मोड सी एल आर जिसको मोड क्लियर बटन कहते हैं उसको थ्री टाइम प्रेस करेंगे, वन टू थ्री। यहाँ पर आपका इक्वेशन के नीचे वन रिटर्न है, आप वन नंबर का बटन प्रेस करेंगे। उसके बाद आपके स्क्रीन पे अननोन्स टू थ्री लिखा होगा। आप क्या करेंगे, ये जो बिग बटन दिख रहा है उसके राइट साइड पे आपको एरो बटन दिख रहा है, आप उसको वन टाइम प्रेस करेंगे। आपको डिग्री यहाँ से चूज़ करना है। एज you know कि cubic equation का डिग्री आपका थ्री होता है, आप थ्री बटन प्रेस करेंगे। उसके बाद आप ए बी सी डी की वैल्यू को पुट करेंगे। यार ए इज़ वन, बी की वैल्यू माइनस नाइन है, माइनस नाइन, इक्वल का बटन प्रेस करेंगे। सी की वैल्यू ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी थ्री प्रेस करेंगे। फिर आप इक्वल का बटन प्रेस करेंगे और डी की जो वैल्यू है माइनस फिफ्टीन है, आप इक्वल का बटन प्रेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आपका किस cubic equation का पहला रूट फाइव निकल कर आया, दूसरा root x two is equal to one आया and the third root will be three. तो इस तरीके से आप इजीली किसी cubic equation को F x nine N one M S का यूज़ करते हुए सॉल्व कर सकते हैं। Thanks for watching.